देखिए गाइस, हम क्या बना है, बस में थोड़ा सा नमक और ना क्रीम डाल के चटनी बना के और उसमें टमाटर डाल के एकदम हम अच्छे से कर दिए हैं। देखिए कैसा है।
खाइए, कैसा लग रहा है मैडम? खाइए, थोड़ा सा टेस्ट करिए। आप लोग भी खा लीजिए फ्रेंड लोग, टेस्ट करिए थोड़ा। वाह, कैसा लगा? वाह।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आलू को रख ली हूँ बॉयल्ड होने के लिए। तो ये लगभग हो गया है, आ, बड़े साइज़ का है, आप चाहें तो छोटा साइज़ का भी आलू यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जीरा है, इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेना है हमें, इसका स्मूथ पाउडर बनाना है इसमें टिक्की में ऐड करने के लिए। और यहाँ पे लेमन है और ये है धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर और धनिया, हरी वाली धनिया जो होती है वो है, उसकी पत्तियाँ, और ग्रीन चिली है, और ये है ब्रेड क्रम्स और चावल का आटा। इससे हमारी टिक्की कुरकुरी होगी। और ये नमक है जो ये बर्नी में है, तो नमक तो स्वादानुसार ही रहेगा। तो चावल का आटा और ब्रेड ब्रेड क्रम्स के वजह से ये काफ़ी अच्छा कुरकुरा होता है टिक्की। तो ये आज का टिप्स है, ये ज़रूर आप ट्राई करिएगा। तो सभी इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिला देंगे। और यहाँ पे आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर ले रहे हैं हम। इससे करने से इस तरीके से आपका जो भी आलू का टुकड़ा है वो मुंह में नहीं आएगा और एक मतलब स्मूथ सा पेस्ट नुमा बन जाएगा। आप चाहें तो हाथों से भी इसको मसल सकते हैं, बट हाथों से थोड़ा बहुत छूट ही जाता है। और इस तरीके से करने से आपका जो पेस्ट बनेगा टिक्की का वो बहुत ही स्मूथ बनेगा। तो इस तरीके से पूरे आलू मैं कर ले रही हूँ। और जो भी मिक्सर मैंने आपको आपको दिखाया था वो सब मिक्स कर ले रही हूँ उसमें। और ये जीरा का पाउडर है जो मैंने जीरा भी ड्राई रोस्ट किया हुआ था। और ये स्वादानुसार नमक है, नमक आप बढ़ा घटा सकते हैं अपने स्वाद के अकॉर्डिंग। और इसको अच्छे से मिला लेना है हाथों के सहारे और एक दूसरे में अच्छे से कोटिंग कर लेनी है इसकी। और जो चावल का आटा और ब्रेड क्रम्स मैंने मिलाया था उससे टिक्की आपकी बहुत ही कुरकुरी बनने वाली है। तो इस तरीके से हाथों को मैंने तेल से ग्रीस कर लिया है और एक अच्छा सा बॉल बना रही हूँ, बड़ा सा। अब बॉल अपने अकॉर्डिंग छोटा बड़ा या फिर जैसे भी आपका अच्छा लगे सेव कर सकते हैं। तो मैं burger के लिए बना रही थी इसलिए इसको थोड़ा सा बड़ा ही रखूँगी। आप चाहें तो छोटा भी बना सकते हैं, अगर आपको खाने के लिए टिक्की नॉर्मल सी बनानी है तो आप छोटा भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैं एक अच्छे से शेप दे दे रही हूँ और इसी तरह सारी टिक्कियों को बना लूँगी पहले। और यहाँ पे देखिए नॉन स्टिक पैन या तवा कुछ भी आप रख सकते हो, आप चाहें तो लोहे की तवा पे भी बना सकते हो। बस इससे जो है अच्छा सा इसका कलर आता है टिक्की का और बहुत ही अच्छा इसमें पक जाता है और नीचे से बिल्कुल भी चिपकता नहीं है। चिपकेगा तो वैसे भी नहीं, जब आप जो है चावल का आटा और ब्रेड क्रम्स मिला देंगे तो चिपकेगा वैसे भी नहीं, बट फिर भी नॉन स्टिक का तवा काफ़ी अच्छा होता है टिक्की विक्की के लिए। तो इस तरीके से मैंने एक एक टिक्की यहाँ पे ऑयल में रख दिए है। तो ऑयल आप जो है घटा बढ़ा सकते हैं। यहाँ मैंने इतना ऑयल ले लिया है कि टिक्की हमारी अच्छे से डीप हो जाए। बहुत ज़्यादा डीप नहीं करना है, बस उसका नीचे का जो तली है वो डीप हो जाए। और इसको ऐसे ही छोड़ देना है कम से कम पाँच मिनट के लिए। आपको बिल्कुल भी इसको टच नहीं करना, वरना ये टूट सकता है। तो पाँच मिनट के लिए इसको ऐसे ही धीरे धीरे पकने दीजिए। फ्लेम एकदम कम कर दीजिए आप, अच्छे से ये पकेगा तो क्रिस्पी हो जाएगा। और ये देखिए ये नीचे से पक गया था तो इसको मैंने दूसरी तरफ पलट दिया है। अब दूसरी तरफ भी हमको इसी तरह सेक लेना है। इसका आप तेल का बुलबुला जो देख रहे हैं वो तब आता है जब आपका तेल एकदम स्लो फ्लेम में पक रहा हो। तो स्लो फ्लेम ही एकदम कर रखना है आपकी टिक्की के लिए। तो ये देखिए हमारी टिक्की बन के रेडी हो गई है और बहुत ही अच्छे से देखिए ये तली को छोड़ दी, बिल्कुल भी चिपकी नहीं है। और यहाँ पे मैं पाव ले ली हूँ तैयारी करने के लिए। आगे का प्रोसेस आप देखिए burger कैसे बनाते हैं आगे। तो ये देखिए मैंने सारी टिक्कियों को तैयार कर लिया है यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने दो पाव ले लिया है, इसको बीच से कट लगा लिया है मैंने। और अब इसको हम भी आ, सेकेंगे। तो थोड़ा सा बटर या घी लगा के आप उसी पैन में जिसमें हमने टिक्की बनाई थी इसको अच्छे से सेक लेंगे हम। दो जो दोनों पार्ट होता है इसका बन का, तो दोनों पार्ट को अच्छे से हम सेक लेंगे घी में या बटर में। ये देखिए हमारा सिक गया है अच्छे से। अब इसी तरह हम दूसरे को भी सेक लेंगे। ये देखिए हमारे सारे बन सेक के रेडी हो गए हैं। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। और ये देखिए इतनी सामग्री हमें burger में चाहिए है। ये इमली की चटनी है, मेयोनी है और टमाटो केचप है और यहाँ पे सलाद है, जो भी आप इसमें डाल सकते हैं, प्याज, पत्ता गोभी, टमाटर, खीरा, जो भी। यहाँ पे प्याज और टमाटर मेरे पास था तो इतनी सब सामग्री इसमें लग जाएगी। और यहाँ पे टिक्की है हमारी। तो अब हम चलते हैं इसको सजाने के प्रोसेस की तरफ। तो पहले हम नीचे एक बन रखेंगे, मतलब पाव रखेंगे, और उस पर पहले हम टमाटो केचप लगाएंगे और एक स्पून के सहारे इसको अच्छे से फैला देंगे इस तरीके से। आप चाहें तो ग्रीन चटनी भी लगा सकते हैं, बट यहाँ पे मैं ग्रीन चटनी का यूज नहीं कर रही हूँ, मेरे पास नहीं था उस टाइम। अगर रहे तो आप लगा सकते हैं, उससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा सेजवान चटनी मैं डाल रही हूँ। सेजवान चटनी से जो है कि आपका जो ये टेस्ट है थोड़ा सा तीखापन आएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो ये सेजवान है, इसको भी अच्छे से लगा दे रहे हैं हम स्पून के सहारे। अब इसके बाद हम टिक्की रखेंगे। तो टिक्की का साइज़ आप देख रहे हैं ना, इतना आप रखिए ताकि आपके burger के जो बीचों बीच ये आ जाए। तो टिक्की हम लोगों ने रख दिया है इसके बीच में। उसके बाद हमें जो भी यहाँ पे सैलड यूज करना है, प्याज, टमाटर, पत्ता गोभी, खीरा, जो भी आप पसंद करते हैं वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैंने सिर्फ प्याज और टमाटर लिया हुआ था। तो इस तरीके से आप इसको सजा दीजिए। और उसके बाद जो ऊपरी हिस्सा है पाव का, उस पर हम लगाएंगे मेयोनी, जो मेयोनी होता है उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है burger में। आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, बट ये लगा देंगे तो इस burger का चार चांद बन जाएगा। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मेयोनी से। तो थोड़ा सा हम सैलेड पे डाल रहे हैं। ये फ्रिज में रखने से थोड़ा सा थिक हो गया है, अदरवाइज़ ये काफ़ी अच्छे से निकलता है। तो इस तरीके से आप करके एक स्पून के सहारे इसको फैला सकते हैं। इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है burger का। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसको आप फैला दीजिए और उसके बाद इसके ऊपर इसको इस तरीके से ऐड करना है। ये देखिए हमारा burger रेडी हो गया है खाने के लिए और ये बहुत ही अच्छा टेस्ट लगा था गाइस जब मैं इसको बनाई थी, विश्वास कीजिए। इस तरीके से आप एक बार ट्राई करिए और आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि आपका burger बहुत ही टेस्टी बना था। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसे अधिक से अधिक शेयर करिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। अब मैं मिलती हूँ किसी अच्छे से ब्लॉग के साथ या अच्छे से डिश के साथ। तब तक के लिए अंजलि सिंह को दीजिए विदा। Bye bye.